हैलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त मनु यादव आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो भाई सामने आप देख सकते हो अपनी एस पी वन ट्वेंटी फाइव जो अपने अभी परचेज़ की थी, सिर्फ एक दिन हुआ है परचेज़ किए हुए, बाइक को चलाया भी सिर्फ 60 किलोमीटर है मैंने। तो आज इस वीडियो में हम इस बाइक का Review करने वाले हैं कि बाइक में क्या-क्या चीज़ें हमें मिल जाती हैं, क्या-क्या कुछ खास चीज़ें दी गई है। बाइक का जो बी एस सिक्स का फेज़ टू है, फेज़ टू वाला वेरिएंट है ये। तो स-, आप बाइक का कलर देख सकते हो, जो ये ग्रे कलर है, ये ग्रे कलर भाई मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है एंड आप लोगों को ये कलर कैसा लगा वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। सामने की साइड में आप देख सकते हो डिस्क वाला वेरिएंट है ये, इसमें दो वेरिएंट मिलते हैं अपने को, ड्रम का वेरिएंट भी मिल जाता है एंड डिस्क का वेरिएंट भी है। पीछे की साइड में डिस्क का कोई भी ऑप्शन हमें नहीं मिलता है। तो भाई अभी जो B S six phase two model जो दिया गया है उसके क्या कुछ बेनिफिट होने वाले हैं एंड इस बाइक में क्या कुछ खास नए फीचर्स दिए गए हैं, क्या कुछ इसके पार्ट्स में चेंज किया गया है, ओवरऑल जो बाइक की क्वालिटी है वो क्वालिटी कैसी रहने वाली है, उन सब चीज़ों के बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं। तो भाई सबसे पहले आपके, आपको इंजन के बारे में बता दूं, 124 सीसी का इंजन बाइक में दिया गया है जो अपने को 10.7 bhp की power एंड 10.9 न्यूट्रोमीटर का पीक टॉर्क जनरेट करके देता है। एंड बाइक की TOP SPEED वगैरह क्या रहने वाली है वो मैंने रिसेंटली आप भी अपने चैनल पे अपलोड कर दिया था, तो आप इस बाइक की TOP SPEED देख सकते हो, जो कि एक छोटी सी वीडियो थी। मतलब बाइक को अभी परचेज किया है तो अभी हम बाइक को बहुत ज़्यादा एक्सेलरेट करके नहीं चला सकते हैं। तो भाई जितना भी मैं कर पाया था उतनी TOP SPEED मैंने आपके लिए अपने चैनल पे अवेलेबल करवा दी है। इन फ्यूचर हम दोबारा से भी इसकी TOP SPEED चेक करेंगे जब इसकी हम फर्स्ट सर्विस करवा लेंगे, बिकॉज अभी डायरेक्ट हमने बाइक ली है एंड इसकी TOP SPEED चेक करने के चक्कर में भाई बाइक के इंजन पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, तो अभी हम इसकी TOP SPEED को दोबारा चेक अभी नहीं करने वाले, फर्स्ट सर्विस के बाद दोबारा करेंगे तो आप उस टाइम पे देख सकते हो। तो भाई इंजन के बारे में जैसा मैंने आप लोगों को बता दिया है, उसके अलावा बाइक में जो ओवरऑल पार्ट्स हैं वो पार्ट्स कैसे हैं एंड बाइक में क्या कुछ नए फीचर्स दिए गए हैं, मीटर में क्या फीचर दिए गए हैं, वो सब चीज़ें मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ। तो भाई अभी आप देख सकते हो, सबसे पहले हम मीटर के बारे में बात कर लेते हैं। जैसा मैंने आपको बताया सिर्फ 60 किलोमीटर चलाई है, 63 किलोमीटर आप इस बाइक का ओडोमीटर देख सकते हो एंड बाइक के मीटर में काफ़ी अच्छे फीचर्स दिए गए हैं एंड मीटर दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। यहाँ पे अपने को फ्यूल इंडिकेटर मिल जाता है, यहाँ पे अपने को स्पीडोमीटर मिल जाता है, यहाँ पे क्लॉक मिल जाती है, यहाँ पे ओडोमीटर मिल जाता है, ये गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है, मतलब गियर इंडिकेटर मिल जाता है कि भाई कौन से गियर में हमारी बाइक है। ये काफ़ी सही ऑप्शन दिया गया है बाइक के अंदर कि हमें गियर इंडिकेटर मिल जाता है। उसके अलावा बाइक में और काफ़ी अच्छे फीचर्स दिए गए हैं जो होंडा हमेशा प्रोवाइड करती है अपनी बाइक्स के अंदर, तो वो फीचर्स इस बाइक में भी दिए गए हैं। बेशक छोटी बाइक है लेकिन फीचर्स के मामले में होंडा ने कोई भी बाइक कमी नहीं छोड़ी है बाइक के अंदर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ट्रिप ए का ऑप्शन मिल जाएगा, दूसरा ट्रिप बी का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे अपने को जब बाइक चलती रहती है उस टाइम पे लाइव MILEAGE क्या दे रही है किलोमीटर पर लीटर का, वो मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पे अपना जो अभी तक हमने बाइक को चलाया है वो एवरेज किलोमीटर पर लीटर का ऑप्शन अपने को मिल जाता है कि भाई अभी हमारी जो बाइक ने रिसेंट ट्रिप की है उसका एवरेज क्या रहा है। एंड उसके अलावा यहाँ पे रेंज का ऑप्शन मिल जाता है, जो होंडा की हमेशा से खासियत रही है, होंडा अपनी बड़ी बाइक्स में भी देता है ये। एंड इस बाइक में भी ये ऑप्शन दिया गया है कि भाई बाइक के अंदर जो पेट्रोल बचा हुआ है उस पेट्रोल में हमारी बाइक कितनी रेंज हमें देने वाली है, कितनी किलोमीटर उस पेट्रोल में हमारी बाइक चलने वाली है। तो भाई मीटर के अंदर काफ़ी सारे अच्छे अच्छे फीचर्स दिए गए हैं। यहाँ पे भाई लाइट दी गई है, मतलब जब हमारे, हमारी बाइक को हम चलाते हैं, मतलब थोड़ा प्यार से एक्सेलरेट करते हैं तो इको मोड वाली ग्रीन लाइट यहाँ पे जल जाती है, तो जो इसका मीटर है मीटर थोड़ा और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हमें दिखता है।
उसके अलावा यहाँ पे मैं एक बार की ऑफ करके ऑन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे अपने को माल फंक्शन लाइट मिल जाती है, यहाँ पे अपने को high beam and low beam की लाइट मिल जाती है एंड इधर की साइड में अपने को न्यूट्रल का साइन मिल जाता है एंड ये अपने को राइट इंडिकेटर मिल जाता है, इधर की साइड में अपने को लेफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है। तो भाई मीटर के अंदर काफ़ी सारे अच्छे अच्छे फीचर्स दिए गए हैं, जिनमें शायद मेरे हिसाब से कोई भी कमी बाइक में नहीं छोड़ी गई है मीटर मीटर को लेके। उसके अलावा साइड में आप देख सकते हो यहाँ पे अपने को होंडा की थ्री ब्रांडिंग मिल जाती है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड ये जो छोटी सी फेयरिंग दी गई है यार, ये फेयरिंग भी इस बाइक के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से सूट करती है। इंजन के बारे में मैंने आपको जैसे बता दिया है, एक सौ चौबीस सीसी का इंजन दिया गया है, जो 10.7 bhp की POWER एंड 10.9 न्यूटन का टॉर्क जनरेट करता है। उसके अलावा सामने की साइड में भाई अपने को डिस्क का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप ड्रम वेरिएंट लेना चाहो तो ड्रम वेरिएंट ले सकते हो, डिस्क वेरिएंट लेना चाहो तो आप डिस्क वेरिएंट ले सकते हो। फ्रंट टायर की बात करें तो अस्सी सौ अठारह का अपने को फ्रंट में टायर मिल जाता है। अगर हम सस्पेंशन की बात करें तो भाई सस्पेंशन की क्वालिटी काफ़ी सही है। मैंने अभी तक जितना बाइक को चलाया है उसमें भाई मुझे कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी है बाइक को लेके। एंड आगे जब मैं चलाऊंगा तो और ज़्यादा अच्छे से मैं आप लोगों को ये चीज़ एक्सप्लेन कर पाऊंगा कि बाइक में एक्चुअल में क्वालिटी कैसी है, मतलब सस्पेंशन क्वालिटी कैसी है, बाइक की ओवरऑल राइड क्वालिटी कैसी है, उन सब चीज़ों के बारे में भाई जब थोड़ा सा ज़्यादा चला लेंगे उसके बाद मैं ज़्यादा अच्छे से आपको ये सब चीज़ एक्सप्लेन कर पाऊँगा। उसके अलावा अगर फ्रंट लुक की बात करें तो फ्रंट में भाई पूरा एलईडी सेटअप दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो एलईडी ब्रांडिंग की गई है एंड यहाँ पे पूरी एलईडी लाइट है। एंड इसका जो नाइट विजिबिलिटी कैसी है, मतलब बाइक कैसी विजिबिलिटी हमें देती है, वो चीज़ भी मैं आप लोगों को बहुत जल्दी बता दूंगा। मतलब इसकी भी एक प्रॉपर वीडियो अपने चैनल पे आप लोगों को बहुत ही जल्दी मिल जाएगी। यहाँ पे भाई अपने को हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं, जिनका जो कवर है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिया गया है, जो काफ़ी सही लगता है। और एक खास चीज़ आ जाती है जो भाई आजकल लगभग <laughs> सभी कंपनियां करने लग गई हैं, जो अपने अलॉयज़ है, अलॉयज़ का कलर काफ़ी सही तरीके से मेंटेन करके रखती है। मतलब इसमें ब्लैक अलॉयज़ दिए गए हैं जो काफ़ी ज़्यादा सही लग रहे हैं। यहाँ पे क्रैश क्रैश गार्ड भी दिया गया है जो कंपनी के द्वारा ही फिट करके दिया गया है। हमने साइड मतलब आफ्टर मार्केट अभी तक इस बाइक में कुछ भी करवाया नहीं है। बाइक कल ही बाइक परचेज की थी, आफ्टर मार्केट क्या ही करवाएंगे इतनी जल्दी। अब अगर हम करें टेल सेक्शन की बात तो यहाँ पे आपको हेलोजन टेल लाइट मिलती है। जो टेल लाइट टेल लाइट भाई एलईडी नहीं है, हेलोजन ही इंडिकेटर है, हेलोजन ही टेल लाइट मिलती है अपने को। रियर टायर की अगर हम बात करें तो भाई आप रियर टायर देख सकते हो, टायर की जो क्वालिटी है क्वालिटी काफ़ी सही है। एंड रियर में आपको सौ अस्सी अठारह का टायर मिल जाता है, मतलब काफ़ी सही है टायर, बाइक के हिसाब से काफ़ी वाइड टायर है। मतलब इससे ज़्यादा भाई I think कोई भी बाइक एक सौ पच्चीस सीसी सेगमेंट में नहीं देती होगी, अगर कोई देती होगी तो फिर वो इस प्राइस सेगमेंट से बाहर चली जाती होगी। तो भाई टायर भी काफ़ी सही है। यहाँ पे स्प्रिंग लोडेड सस्पेंशन मिल जाते हैं, जो सस्पेंशन की क्वालिटी भी काफ़ी सही है। अब अब अगर हम करें सीट क्वालिटी के बारे में बात तो भाई एक फैमिली कम्यूटर बाइक है तो सीट क्वालिटी ओबियस सी बात है भाई हमें काफ़ी सही मिलने वाली है। जो सीटिंग कंफर्ट है वो सीटिंग कंफर्ट राइडर के लिए भी काफ़ी सही है एंड पिलियन के लिए भी मुझे अभी तक काफ़ी सही लगा है। एज ए पिलियन मैं ज़्यादा बैठा नहीं हूँ, सिर्फ दो चार किलोमीटर में बैठा था, तो एज ए पिलियन मुझे वो ठीक ठाक सा लग रहा था। इन फ्यूचर आगे भाई और भी कुछ एक्सपीरियंस होगा तो वो सब चीज़ें भी आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। अब आ जाती है एक मेन चीज़, होंडा को हम इतना प्रीमियम क्यों बताते हैं? Because Honda की एक ये खासियत हमेशा से रही है कि ये अपनी बाइक्स में हमेशा काफ़ी प्रीमियम पार्ट्स का यूज़ करती है, वैसे वो छोटी बाइक हो, वैसे वो बड़ी बाइक हो। अब इस चीज़ में आप लोगों को शायद दिखाई दे रहा होगा, इसका जो हैंडल बार है, हैंडल बार के ऊपर जो भी सब कुछ पार्ट्स दिए गए हैं, इनकी क्वालिटी मुझे पर्सनली कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा बेटर लग रही है भाई, क्योंकि यहाँ पे ये जो क्वालिटी दी गई है, इसकी ये जो पार्ट की क्वालिटी है भाई बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लग रही है। एंड दूसरी चीज़ यहाँ पे भाई एक कंबाइन स्विच दिया गया है जो high beam and low beam and मतलब पासिंग का तीनों का काम करता है, सिर्फ एक ही स्विच दिया गया है। यहाँ पे जो इंडिकेटर स्विच दिया गया है ये भी काफ़ी सही है, हॉर्न स्विच भी काफ़ी सही है। दूसरी साइड में अगर बात करें तो भाई यहाँ पे भी कंबाइन स्विच दिया गया है जो बाइक को ओ, मतलब बाइक में किल स्विच का काम भी करता है एंड बाइक को सेल्फ का काम भी यही स्विच करता है। तो यार ये चीज़ काफ़ी सही लगती है मुझे इस छोटी सी बाइक के अंदर। मतलब जो काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो शायद अपनी बड़ी बाइक्स में भी इन सब चीज़ों को नहीं देती हैं, जो होंडा ने मतलब अपनी एक छोटी सी बाइक में 125 सीसी की बाइक होंडा की, उस चीज़ में हमें भाई ये चीज़ प्रोवाइड करके दी है। अब अगर हम करें टैंक कैपेसिटी की बात तो भाई बाइक का जो टैंक है, टैंक है लगभग 11 लीटर का टैंक है। एंड बाइक की ओवरऑल MILEAGE क्या रहने वाली है, MILEAGE की तो भाई मैं प्रॉपर वीडियो बना के ही आपको बताऊंगा, because मैं कंपनी के द्वारा क्लेम किया हुआ MILEAGE आप लोगों को नहीं बता सकता हूँ, because जब हम खुद बाइक को चलाएंगे तो उसके बाद जो भी MILEAGE रहने वाला है वो MILEAGE हमारे सामने आ ही जाएगा। अब हम कर लेते हैं, अब एक चीज़ और बता देता हूँ, ये जो इसका टैंक है भाई, ये मतलब ऐसे नहीं रहता है कि भाई इसके कनेक्ट होके रहे। अब हम इसको खोलेंगे तो भाई ये खुल के बिल्कुल अलग हो जाता है। तो जो भी भाई इस बाइक को परचेज़ करे वो इस चीज़ का खास ध्यान रखे, ये एक अलग हो जाता है, कभी आप इसको छोड़ दो एंड ये आपके हाथ से नीचे गिर जाए। एंड दूसरी एक चीज़ और दिखा देता हूँ मैं आपको, यार ये जो की वाला ऑप्शन है यहाँ पे ये छोटे छोटे बड़े क्यूट क्यूट से ये अक्सर लिखे गए हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा छोटे दिखते हैं यार ये। मैंने आज ही इन चीज़ों को नोटिस किया था, मतलब यार बहुत ही ज़्यादा छोटे छोटे तरीके से लिखे गए हैं। ये इग्निशन वाला जो लिखा गया है ये काफ़ी सही दिख रहा है, लेकिन ये बिल्कुल छोटे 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 लिखे गए हैं जो अजीब से क्यूट से लगते हैं। उसके अलावा भाई बाइक में ऐसी कुछ और चीज़ें हैं नहीं जिसके बारे में कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करना ज़रूरी हो। एंड because bike को हमने सिर्फ एक दिन पहले परचेज़ किया है, बाइक को सिर्फ 60 किलोमीटर चलाया है, तो बाइक के बारे में और बहुत ज़्यादा डिटेल से भाई अभी मैं नहीं बता सकता हूँ। जैसा मुझे एक्सपीरियंस होगा, जो रियलिटी होगी, वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। Because ऐसा नहीं है कि भाई कुछ भी हम बता दें जिस जो हमें बाइक के बारे में एक्चुअल में नहीं पता है वो चीज़ भी मैं आपको बता दूं तो यार वो भाई मुझे पर्सनली ठीक नहीं लगता है। तो जो मुझे बाइक में एक्चुअल में क्वालिटी मिलती है, एक्चुअल में मुझे जो बाइक जैसी लगती है, वो चीज़ ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। Because पहले मैं बाइक को चलाऊंगा, चलाने के बाद जो एक्सपीरियंस होगा वो चीज़ मैं आप लोगों को बता दूंगा कि आपको बाइक परचेज़ करनी चाहिए या आपको बाइक परचेज़ करनी नहीं चाहिए। तो भाई अब कर लेते हैं अपन Price के बारे में बात। तो भाई बाइक का जो ऑन रोड Price है, ऑन रोड Price लगभग एक लाख तीन हज़ार रुपये से एक लाख आठ हज़ार या एक लाख नौ हज़ार रुपये आप लोगों को ऑन रोड Price मिल जाएगा। मतलब अगर आप सामने की साइड में भाई ड्रम वेरिएंट लोगे तो आपको चार पाँच हज़ार रुपये सस्ता पड़ जाएगा। एंड अगर आप डिस्क वेरिएंट लेने वाले हो तो लगभग पाँच हज़ार रुपये वो महंगा पड़ने वाला है आप लोगों को।
तो भाई वो चीज़ आप अपने हिसाब से देख सकते हो कि आपको भाई कौन सा वेरिएंट लेना है। एंड स्टेट वाइज हज़ार दो हज़ार रुपये का फ़र्क पड़ सकता है। तो भाई स्टेट में अपना जो आरटीओ वगैरह टैक्स वगैरह जो भी होता है वो चीज़ आप देख सकते हो कि अपने आपके यहाँ पे कितना टैक्स लग रहा है, कितना आरटीओ लग रहा है। वो थोड़ा बहुत हज़ार पंद्रह सौ रुपये का कुछ चेंजमेंट आ सकता है Price के अंदर। तो यही था भाई इस बाइक के बारे में। अभी तक जो भी मैंने इस बाइक के बारे में ऑब्जर्व किया है वो सब चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी है। एंड मुझे पर्सनली भाई बाइक काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। अभी तक जो मैंने बाइक को चलाया है, इंजन क्वालिटी जैसी मुझे लगी है बाइक की, भाई मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है। तो भाई ये वीडियो शायद आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने भाई के चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना, because इस बाइक से रिलेटेड सभी वीडियोज़, टोटल डिटेल्ड वीडियोज़ आपको अपने चैनल पर मिल जाएगी। तो कोई भी भाई इस बाइक को परचेज करने का प्लान करेगा तो I think उसको कहीं भी और जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे भाई अपने को सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो भाई चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।